हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप एक mobile me 2 google pay एप्लीकेशन का कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आपके पास दो बैंक अकाउंट है और अब आप चाह रहे हैं कि आप दो google pay एप्लीकेशन अलग अलग टाइम पे यूज़ करना, यानी कि दोनों अलग अलग नंबर से वो google pay एप्लीकेशन आपका रजिस्टर है। तो google pay अगर अलग अलग नंबर से रजिस्टर रहेगा तो आपको दो google pay बनाना पड़ेगा। अगर आपका बैंक अकाउंट एक ही नंबर से रजिस्टर है तो आप को कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप एक ही google pay में दोनों अकाउंट यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए कैसे आपको करना है आज के वीडियो में सीखेंगे कि कैसे दो google pay आप एक mobile में चला सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, अभी आप जैसे कि मेरे mobile फ़ोन में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक google pay एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल है। अब इसको हमें डबल बनाना है, यानी कि ड्यूल बनाना है। तो इसको कैसे करेंगे, तो इसको डबल बनाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपके अपने mobile फ़ोन की सेटिंग्स देख लीजिए जहाँ भी है। तो यहाँ पे मेरे mobile में यहाँ पे ये रहा सेटिंग्स, इसको हम ओपन करेंगे। जिस दोस्तों आप अपना सेटिंग्स ओपन करिएगा, आपके सामने इस तरीके से पेज खुलता है। अब आपको अगर आपके पास एम आई के mobile है तो आपको नीचे जाना है स्क्रॉल करके, और यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन मिलता होगा, इसमें जाना है ऐप्स में। जैसे आप ऐप्स में जाइएगा और यहाँ पे ड्यूल ऐप्स का ऑप्शन है। अगर आपको इस तरीके से ऑप्शन मिल रहा है ड्यूल ऐप्स का, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे mobile में एप्लीकेशन बहुत सारा आ चुका है। अब जिसको भी आपको ड्यूल यानी कि दो एप्लीकेशन बनाना है उसको आपको क्या करना है, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो फॉर एग्जांपल मैं google pay को डबल करना चाहता हूँ, ये google pay रहा, इसको यहाँ पे जो बटन है जैसा आइकन दिख रहा है इसको क्लिक करके इसको ऑन कर दीजिए। तो अब हमारा जो google pay है ये दो बन गया होगा। चलिए हम देखते हैं। और यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं एक google pay ये पहले से था, अभी ये दूसरा google pay हमारा बन चुका है। ये रहा फर्स्ट मेथड यानी कि एम आई के mobile के लिए। अब दूसरा मेथड ये है कि आपको सेटिंग्स में जाना है। अगर आपको नहीं मिल रहा है ड्यूल ऐप का ऑप्शन तो आपको ऊपर में सर्च बार दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है क्लोन लिख के, C L O N E clone app. तो अगर आपके एम आई का mobile नहीं है तो क्लोन ऐप लिख करके सर्च करेंगे तो किसी किसी mobile में क्लोन ऐप का ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप वीडियो से सीख चुके होंगे कैसे आप एक बार में दो व्हाट्स एक बार में दो google pay एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।